सो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं आपको बताना चाहता हूँ MAIL MERGE होता क्या है। So it is use to create a series of same documents with multiple addresses तो MAIL MERGE इसलिए यूज़ करा जाता है ताकि हम अपने सेम डॉक्यूमेंट को या फिर एक डॉक्यूमेंट को हम मल्टीपल एड्रेसेस पे भेज सकें। तो जैसे कि मैंने नीचे आपको डायग्राम में दो मेथड दिखाए हुए हैं, एक है मैनुअल मेथड आपके लेफ़्ट हैंड साइड में एंड राइट हैंड साइड में है mail merge method. So first one is manual method. Manual method का मतलब है कि हमारे पास इन्विटेशन तो सेम है, लेकिन हमारे पास पर्सन अलग अलग है और हम इन पर्सन को इंडिविजुअली इन्विटेशन को सेंड कर रहे हैं। सपोज़ मेरे पास इन्विटेशन है, मैंने इसके अंदर इसकी ईमेल आईडी डाली एंड हमने इनको सेंड कर दिया। ऐसे फिर हमने सेकंड में करा और फिर हमने इसको फिर से सेंड कर दिया। तो हमें क्या करना पड़ा इसके अंदर? डुप्लीकेट इन्विटेशन क्रिएट करना पड़े हैं बार बार एंड हमने मैनुअली बार बार इनके अंदर ईमेल आईडी इंसर्ट करी है एंड हमने इनको सेंड करा है। तो इसमें प्रॉब्लम यह है कि ये बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। हमें बार बार अपनी फ़ाइल को डुप्लीकेट करना पड़ेगा और हमें बार बार उसको एडिट करना पड़ेगा, तो इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। ऑन द अदर साइड हमारे पास है ऑप्शन MAIL MERGE का। इसके अंदर हमारे पास इन्विटेशन तो सेम है, बट हम एक ही बार में सेम इन्विटेशन को मल्टीपल एड्रेसेस पे भेज सकते हैं। इससे हमारा क्या होगा, यहाँ पर हमें हर बार डुप्लीकेट फ़ाइल बनाना पड़ रही है अपने इन्विटेशन की, लेकिन यहाँ पर हमारी एक ही जो डॉक्यूमेंट है वही हमारा अलग अलग एड्रेसेस पे सेंड हो जाएगा ऑटोमेटिकली। सो ये हमारा बहुत कम टाइम लगेगा, हमारी मेमोरी स्पेस भी कम लेगा और हमारा बहुत ज़्यादा फास्ट काम करता है। So this is the advantage of mail merge. मैंने नीचे एग्जाम्पल भी दे दिया दूसरा, ताकि आपको एग्जाम में कोई प्रॉब्लम ना हो, आप एग्जाम में भी इस एग्जाम्पल को इजीली लिख सकते हैं। नाउ आफ्टर दिस यहाँ पर हमें MAIL MERGE क्रिएट करने के लिए दो डॉक्यूमेंट बहुत जरूरी हैं। पहला है हमारा मेन डॉक्यूमेंट एंड सेकंड है हमारा डेटा सोर्स। मेन डॉक्यूमेंट क्या होता है, जो हमने यहाँ पे इन्विटेशन की बात करी है ऊपर, वो हमारा क्या है, main document. And data source क्या है हमारा, जिन जिन एड्रेसेस पे हमें इनको भेजना है वो सब किसके अंदर आएँगे, डेटा सोर्स के अंदर। हम इसको डेटाबेस भी कहते हैं। इनके आगे छोटी छोटी डेफिनेशन भी लिख लिया मैंने ताकि आपको इजीली समझ में आ जाए चीजें, और अगर आपको एग्जाम में भी इसके बारे में कुछ लिखना हो तो आप इसके थ्रू लिख सकते हैं। So without wasting any time हम प्रैक्टिकली करके देखते हैं कि MAIL MERGE को कैसे इंप्लीमेंट करते हैं। तो मैं सेम डॉक्यूमेंट को MAIL MERGE की तरह यूज करना चाहता हूं, तो मुझे क्या करना है, ये हमारा एक तरीके से कंटेंट हो जाएगा या फिर इन्विटेशन हो जाएगा। तो आप इसकी जगह कुछ भी लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ डियर, एंड डियर के बाद हम थोड़ा सा स्पेस छोड़ देते हैं ताकि जो भी हम यहाँ पे एड्रेसेस या फिर जो भी हम यहाँ पे लिखना चाहते हैं वो यहाँ पर आ जाए। और फिर हम यहाँ लिखते हैं सब्जेक्ट के बारे में, अपने सब्जेक्ट जो भी हम सब्जेक्ट देना चाहते हैं वो यहाँ लिख सकते हैं। सपोज मैं लिख देता हूँ testing. So this is a space जहां पर हमें अपने जो एड्रेस है या फिर जो भी हमें कंट्री या फिर कुछ भी हमें यहाँ पे ऐड करना है वो ऐड हो जाएगा। नाउ हमें क्या करना है MAIL MERGE के लिए, हमें जाना है टूल्स पे। टूल्स पे जाने के बाद हमारे पास ऑप्शन है MAIL MERGE विजार्ड का।
इस पर हम क्लिक करते हैं, इस पर एक विंडो ओपन होगी। क्लिक होने के बाद देखिए यहाँ पे विंडो ओपन हो गई है। अब इन स्टेप्स को हमें फॉलो करना है वन बाय वन, जिनके थ्रू हमारा मेल मर्ज क्रिएट होगा। So the first point is select starting document, कि हमारा स्टार्टिंग डॉक्यूमेंट कैसा होने वाला है। तो हमने जो डॉक्यूमेंट लिया है वो हमने अपना क्रिएट करा हुआ है ऑटोमेटिकली। तो हम क्या यूज करेंगे, यूज दिस करंट डॉक्यूमेंट। आपके पास और भी ऑप्शन है, अगर आप न्यू क्रिएट करना चाहते हो तो न्यू हो जाएगा। आप एग्जिस्टिंग कोई बना रखा ऑलरेडी तो आप उसको भी यूज कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास कोई टेम्पलेट है पहले से बना बनाया तो आप उसको भी यूज कर सकते हैं। तो हमने क्या करा है, अभी जो करंट डॉक्यूमेंट है हम उसको यूज करना चाहते हैं तो मैंने इसको ऑप्शन को ऑप्ट कर लिया है। फिर हम करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट पे जाने के बाद हमें क्या क्रिएट करना है, लेटर करना है, तो हमने लेटर सेलेक्ट कर रखा है। उसके बाद हम करेंगे नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर नाउ ये जो पॉइंट है हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसके थ्रू हम अपने एड्रेसेस को ऐड करेंगे। जैसे कि अभी हमने बात करी थी पीछे डेटा सोर्स की, तो यहाँ पर हम अपने डेटा सोर्स ऐड करेंगे सारे। तो हमें वो एड्रेसेस इसमें ऐड करने हैं जिनको हमें यूज करना है या फिर हमें जिन पर अपने इस इन्विटेशन कार्ड को भेजना है। तो वो क्रिएट करने के लिए हमें कहाँ क्लिक करना है, सेलेक्ट डिफरेंट एड्रेस लिस्ट। तो हम इस पर क्लिक करेंगे। अब हमें अपना एक एड्रेस बुक या फिर एक डेटा सोर्स क्रिएट करना है, तो हमें कहाँ जाना है, इस क्रिएट पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर हमारी बहुत सारी फील्ड्स आपको देखने को मिल जाएंगी, लेकिन हमें इतनी सारी फील्ड्स का काम नहीं है। तो हम इनको क्या कर देते हैं, कुछ को डिलीट कर देते हैं। तो डिलीट करने के लिए हमें क्या करना है, कस्टमाइज पे जाएंगे। कस्टमाइज करने के बाद देखिए यही सारी फील्ड्स हैं जो हमने पीछे देखी थी। अब इसमें से अपनी फील्ड्स को कम कर देते हैं। तो मैं डिलीट करता हूँ, देखिए यहाँ से डिलीट कर देते हैं। फर्स्ट नेम हमें चाहिए तो हम इसको रहने देते हैं, लास्ट नेम को हम डिलीट कर देते हैं, कंपनी नेम डिलीट कर देते हैं। So these are the elements जो मुझे अपने एड्रेस लिस्ट में चाहिए। अगर मुझे कोई ऐड करना है तो वो भी मैं कर सकता हूँ। सपोज मेरे को चाहिए सिटी, तो मैं क्या करूंगा, ऐड पे क्लिक करेंगे। ऐड पे क्लिक करने के बाद यहाँ हम लिख सकते हैं सिटी एंड हम करेंगे ऐड पे क्लिक, तो देखिए यहाँ पर हमारा सिटी ऐड हो जाएगा। अब मैं चाहता हूँ इस सिटी को कंट्री से ऊपर ले जाना, तो क्या करेंगे, इस पे सेलेक्ट करेंगे इसको और इस एरो पे क्लिक करेंगे तो देखिए हमारा सिटी जो है ऊपर पहुंच गया है। Now after this मैं चाहता हूँ ये टेलीफोन प्राइवेट है, इसको हम रीनेम कर दें विद द मोबाइल. तो हम क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे और रीनेम पे क्लिक करेंगे और मैं यहाँ पर इसको चेंज कर देता हूँ विद मोबाइल। तो देखिए मोबाइल हो गया है और मैं ओके करूंगा तो अब ये रीनेम हो जाएगा। तो अब हमने अपने एलिमेंट्स को क्रिएट कर लिया है। अब हम करते हैं ओके। ओके करने के बाद देखिए यहाँ पे हमारी फील्ड जो हमने बनाई थी वो यहाँ पर आ गई हैं। अब मैं यहाँ पे अपना डेटाबेस बना लेता हूँ, एक तरीके से डेटा सोर्स बना लेता हूँ जिन जिनको मेरे को अपना इन्विटेशन भेजना है। देखिए अब इसको सेव करने के लिए कह रहा है हमसे, तो हम यहाँ डाल देते हैं माई डेटाबेस। आप यहाँ पे कुछ भी नाम दे सकते हैं, मैंने यहाँ दे दिया है माई डेटाबेस के नाम से और हम इसको सेव करते हैं। नाउ सेव करने के बाद देखिए हमारा यहाँ पर लिस्ट में माई डेटाबेस नाम से ये ऐड हो चुका है। तो हम इसको सेलेक्ट करके करते हैं ओके। अब हमारा आता है यहाँ पर सेकंड पॉइंट कि हमारा जो एड्रेस है या जो भी हमने डिटेल अभी फिल करी है वो हमारे इनविटेशन कार्ड में कैसे दिखनी चाहिए।
यहाँ पर देखिए हमने सारी फील्ड्स नहीं ली हैं, हमने स्टेट नहीं लिया है यहाँ पर, तो हमें अपने अकॉर्डिंग बनाना है अपना डिजाइन। तो हम क्या करेंगे, मोर पे जाएँगे। मोर पे जाने के बाद यहाँ पे पहले से प्री डिफाइंड काफी ज्यादा टेम्पलेट है, लेकिन हम अपना क्रिएट करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, न्यू पे जाएँगे। न्यू पे जाने के बाद देखें यहाँ पे सारी हमारी डिटेल आ गई है। अब हम यहाँ से वन बाय वन अपनी चीजों को ऐड करेंगे। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे नॉट येट मैच्ड, इसको मैं बताऊँगा आपको आगे कि हमें इसको कैसे मैच करना है। तो अब हम करते हैं ओके। ओके करने के बाद देखिए हमारा ये यहाँ पर विजिबल हो जाएगा। तो ये वाला हमने बनाया है, हम इसको सेलेक्ट करते हैं और हम ओके पे क्लिक करते हैं। नाउ हमने इसको सेलेक्ट कर लिया है। आप यहाँ पर देख रहे होंगे यहाँ पर हमारा आ रहा है नॉट येट मैच्ड। तो इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए हमें क्या करना है, match the field name used in the mail merge to the column headers in your data source. अब हमें मैच करना है जो भी हमने नाम बदले थे उसके नाम से। तो हम मैच फील्ड पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद देखें यहाँ पे हमारी सारी डिटेल आ रही है। तो अब हमें ये देखना है कि कौन सी फील्ड हमारी मैच नहीं हो रही है। तो हमने क्या दिया था, टेलीफोन प्राइवेट दिया था, लेकिन हमने इसका नाम बदल के हमने क्या कर दिया था, मोबाइल। तो हम मोबाइल पे क्लिक करेंगे तो देखिए हमारा मोबाइल नंबर यहाँ पर विजिबल हो जाएगा। So this is the advantage of pre defined fields of mail merge, जिसके थ्रू हम अपने डेटा को बहुत ज्यादा बढ़िया और आसानी से हम मैच कर सकते हैं। नाउ अब मेरा सारा डेटा यहाँ पे दिखने लगा है। अब मैं करता हूँ ओके। ओके करने के बाद देखिए यहाँ पर अब कोई भी प्रॉब्लम नहीं है हमारी टाइप मिसमैच की। आफ्टर दिस अब हमें क्या करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद हमने सैल्यूटेशन कोई भी ऐड नहीं करनी है क्योंकि ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएगी। अगर हमें करना है तो हम क्या करेंगे, इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम इसको इजीली ऐड कर सकते हैं। तो मैं इसको नहीं चाहता तो मैं इसको अनटिक कर देता हूँ। अनटिक करने के बाद अब मैं करता हूँ नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद अभी मेरे से कह रहा है एडजस्ट करने के लिए एडजस्ट लेआउट, लेकिन मेरा जो लेआउट है बिल्कुल सही है, मैं इसको एडजस्ट नहीं करना चाहता। अब क्या करना है, हमें नेक्स्ट पे क्लिक करना है फिर से। अब नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद अगर आपने सिलेबस को पीछे ध्यान से देखा होगा तो उसके अंदर था एडिट डॉक्यूमेंट। तो अगर हम अपने डॉक्यूमेंट को एडिट करना चाहते हैं तो वो हम कर सकते हैं लाइव। तो हमने जो भी चेंजेस करने तो हमने कर लिए हैं पहले। तो हम क्या करते हैं, नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद अब हमसे पूछ रहा है सेव, प्रिंट और सेंड कि हमें क्या करना है। तो हम क्या करना चाहते हैं, सेव स्टार्टिंग डॉक्यूमेंट, हम इसको सेव करना चाहते हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे और हमारा डॉक्यूमेंट जो है वो सेव हो जाएगा। और अब सेव होने के बाद हमें क्या करना है, लास्ट में फिनिश करना है और हमारा मेल मर्ज जो डॉक्यूमेंट है वो हमारा क्रिएट हो गया है। So this is the advantage of mail merge कि हमने एक ही बार में मल्टीपल डॉक्यूमेंट्स को क्रिएट कर लिया है फॉर डिफरेंट डिफरेंट एड्रेसेस।